Pollution pollution pollution, कहीं साउंड Pollution है तो कहीं वाटर Pollution है, कहीं एयर Pollution है, यहाँ तक कि हम लोगों की ज़िंदगी भी Pollution बन चुकी है। तो हम बात करें एनटीपीसी सिंगरौली की, जहाँ पे लगभग 30 लाख लोगों के पानी के अंदर एक जहर का नल नज़र आया है। जी हाँ, फैक्ट्रियों से निकलने वाला जहरीला केमिकल उस नदी में बहाया जा रहा है, जहाँ पे लगभग 30 लाख लोग आगे चलकर उस पानी को पीते हैं। हमारे देश की सरकारें कहाँ हैं? क्या हमारे देश की सरकारें सो रही हैं? एमएलए, एमपी क्या अपनी जेब गर्म करके गहरी नींद में सोए हुए हैं? जागना ज़रूरी है आप लोगों को, क्योंकि आपकी जनता जो आपको वोट देती है, जब वो ही मर जाएगी, वो ही नहीं बचेगी, तो आपको वोट कौन देगा? नेताजी सोचिए थोड़ा इस बारे में। ये जो जहर हम आपको आगे दिखाने वाले हैं, इस पर रोक लगाइए, वरना आने वाले भविष्य के अंदर हमारा हिंदुस्तान अपंग हो जाएगा, यानी कि हमारा भविष्य अपंग पैदा होने लगेगा। यह आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि आपको इख्तदार में वोट देकर हम लोग भेजते हैं, और आप लोग अगर हमें ही जहरीला पानी पिलाने लगे तो फिर आपके होने ना होने से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चलिए वीडियो देखते हैं। तो वीडियो आपने देखी, वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय है उस ज़िले के, उस क्षेत्र के एमपी, एमएलए, तो जो भी सिंगरौली से जुड़े हुए लोग हैं, जो भी इसके अधिकारी हैं, वो लोग इस तरफ संज्ञान ज़रूर लें, वरना लगभग 30 लाख लोग ये जहरीला पानी पीकर भयंकर बीमारी की चपेट में आ सकते हैं। इस बीमारी से बचने के लिए आपको कदम तो उठाने होंगे, क्योंकि आप जनता के पैसे पर जीने वाले नेता मंत्री, आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि आप लोगों को सत्ता पर आसीन करने वाली सिंगरौली की जनता है। अगर आप उस जनता का ध्यान नहीं देंगे तो सोचिए जनता क्या कर सकती है? अगली बार आपके हाथ से, आपके नीचे से सत्ता को सरका सकती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।